दोस्तों, मानसून शुरू हो चुके हैं और ये जो समय है, ये बेस्ट टाइम है किसी भी पौधे को अपने गार्डन में ऐड करने के लिए। इस समय आप नर्सरी में जाओ और ढेर सारे पौधे खरीद कर लाओ, चाहे वो फूलों वाले पौधे हो या फिर इंडोर रखने वाले पौधे, सभी पौधे इस समय पर बहुत अच्छे से ग्रो कर जाते हैं। इसीलिए दोस्तों, आज की वीडियो में मैं कुछ ऐसे पौधे आपसे शेयर करूँगी जिनको अगर आप खरीद लेते हो तो एक ही साल में इनसे नए नए बेबी प्लांट आपको मिल जाएँगे। आपके फ़ायदे ही होने वाले हैं क्योंकि उन बेबी प्लांट को आप अलग करके नए नए पौधे भी बना सकोगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं कि कौन कौन से पौधे हैं जिनसे निकलती है बेबी प्लांट। पहला जो पौधा है वो है एग्लोनिमास के। एग्लोनिमास के बहुत सारे वैरायटियाँ होते हैं, कुछ होते हैं हार्डी और कुछ होते हैं थोड़ी सी सेंसिटिव। अभी जो मैं पौधा आपको दिखा रही हूँ ये कलरफुल एग्लोनिमास होते हैं, थोड़ी सी सेंसिटिव होते हैं, लेकिन दोस्तों अगर मिट्टी आप अच्छे तरीके से बना लेते हो तो बहुत अच्छी तरीके से सर्वाइव भी कर जाते हैं। और देखिए एक ही साल में इनसे जो है बहुत सारे बेबी प्लांट भी निकल के आते हैं। अगर पौधे बड़े हैं तो दो बेबी प्लांट भी निकल के आते हैं, लेकिन अगर कई बार पौधे छोटे आते हैं तो एक ही बेबी प्लांट आपको मिल जाएँगे। और मेरा जो ये पौधा है बहुत ही पुराना है, लगभग दो से तीन साल हो चुके हैं। इस पर बहुत सारे बेबी प्लांट आए हुए हैं। तो ये पौधा दोस्तों आप देख सकते हो, एक ही पौधे से चार पौधे बन के तैयार हो चुके हैं। ये लिपस्टिक एग्लोनिमा है। ये एग्लोनिमा के पौधे में से हार्डी वैरायटी होते हैं, लगभग हर जगह पर मिल जाते हैं। और ये देखिए ये स्नो वाइट एग्लोनिमा है, इसकी भी नीचे देखिए इस तरीके से बेबी प्लांट आ जाते हैं जब पौधे थोड़े से पुराने होते हैं। तो दोस्तों एग्लोनिमास के पौधे को आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। मिट्टी आपको अच्छी तैयार करने हैं तो आप देखिएगा कि एक ही साल में आपके पास बेबी प्लांट आ जाएँगे। हाँ दोस्तों, किसी किसी पौधे में बेबी प्लांट आने में थोड़ी सी देर ज़रूर लगते हैं, लेकिन आप पेशेंस रखिए, एक साल में नहीं हुए तो डेढ़ से दो साल में बेबी प्लांट आ ही जाते हैं। और ये जो पौधे मैं दिखा रही हूँ ये सारे भी एग्लोनिमास ही हैं। ये ग्रीन वैरायटी के होते हैं, ये भी बहुत हार्डी होते हैं और इनमें भी बहुत सारे बेबी प्लांट निकल के आते हैं। ये देखिए साइड साइड से बहुत सारे प्लांट निकल के आते हैं, पूरे पॉट को कवर कर लेते हैं। आप देखिएगा कि एक पौधे आप खरीद के लाओगे तो उनसे ही आप ढेर सारे पौधे बना सकोगे। बस समय जो है कई बार बहुत ज़्यादा लग जाते हैं, बस मिट्टी का आपको ध्यान रखने हैं और पानी भी जो है आप देते हो। एक बार पानी देने के बाद जब मिट्टी सूख जाते हैं उसके बाद पानी दीजिएगा तो देखिएगा आपके एग्लोनिमा बहुत अच्छे से चलेंगे। उसके बाद है स्नेक प्लांट, जिसको सेंसिवेरिया भी कहते हैं। आप देख सकते हो जो भी वैरायटी आपको मिले सेंसिवेरिया के, आप वो पौधे ले सकते हो। देखिएगा उससे भी साइड से नए नए बेबी प्लांट इस तरीके से निकलते रहते हैं, ये आप देख सकते हो। मेरे पास जितने भी वैरायटी है उन सब में आप देखोगे कि बेबी प्लांट किस तरीके से आए हुए हैं। थोड़ी सी समय कभी कभी कभार थोड़ी सी समय ज़्यादा लगते हैं, लेकिन बेबी प्लांट ज़रूर आते हैं। हर एक स्नेक प्लांट से, सेंसिवेरिया से इस तरीके से बेबी प्लांट आ जाते हैं। आप कोई भी वैरायटी खरीद सकते हो। उसके बाद है दोस्तों जीजी प्लांट। जीजी प्लांट इंडोर के लिए बेस्ट प्लांट है। घर के अंदर अगर लो लाइट आते हैं वहाँ पर भी आप रख सकते हो और इस पौधे को भी आप खरीद सकते हो दोस्तों। इससे भी नए नए जो ब्रांचेस है, न्यू न्यू ब्रांचेस है, वो हमेशा ही निकलते रहते हैं। कभी जो नए पौधे आप लाते हो तो थोड़ी सी टाइम ज़रूर लगते हैं, लेकिन एक समय के बाद पौधे बहुत ज़्यादा बुशी भी बन जाते हैं और इनको लगाना या फिर इनको, इनकी केयर करना बहुत ही सिंपल है। बहुत ज़्यादा हार्डी होते हैं ये पौधा, जल्दी से ख़राब नहीं होते हैं। बस पानी जो है बहुत ही कम देना है, कम मतलब एक बार पानी दे दिए, फिर आप पंद्रह दिन या फिर एक महीने तक पानी नहीं दोगे तब भी ये घर के अंदर बहुत आराम से रह सकते हैं। आप मेरे सारे पौधे देख सकते हो और देखिए ये पौधा आप देख सकते हो, यहाँ से आप सेपरेट कर सकते हो। नीचे इनके बल्ब होते हैं, बल्ब से आप सेपरेट कर सकते हो। बल्ब भी बड़े होते जाते हैं, फिर उससे जो है ब्रांच निकलते हैं और धीरे-धीरे से बुशी बन जाते हैं। उसके बाद दोस्तों ये है फिलोडेंड्रॉन। फिलोडेंड्रॉन की बहुत सारी वैरायटियाँ होते हैं, उनको भी आप ले सकते हो। अगर फिलोडेंड्रॉन मिले तो आप ज़रूर खरीद लेना दोस्तों। बहुत ही हार्डी प्लांट होते हैं और इससे भी देखिए इस तरीके से सेपरेट जो है बेबीज निकलते रहते हैं। ये देखिए इनको अलग-अलग करके आप नए पौधे बना सकते हो। और फिलोडेंड्रॉन दोस्तों एक ही साल में बहुत सारी बेबीज बना लेते हैं, बहुत हार्डी होते हैं, कम केयर में बहुत अच्छे से चलने वाला पौधा होता है। तो फिलोडेंड्रॉन आप अपने गार्डन में ऐड कर ही सकते हो। बहुत सारी वैरायटियाँ होते हैं। ये जो वैरायटी है ये कुछ दिन पहले मैंने लिए थे, अभी इनसे भी चाहो तो मैं सेपरेट करके नए पौधे बना सकती हूँ। उसके बाद है डेफिनबेकिया के पौधे, लेकिन दोस्तों इन पौधों में बेबीज आने में थोड़ी सी टाइम ज़्यादा लगते हैं। जब पौधे बहुत ज़्यादा मेच्योर हो जाते हैं उसके बाद ही इसके नीचे से जो है इस तरीके से बेबीज आते हैं। ये देखिए। इसके अलावा दोस्तों इन पौधों को आप बहुत आराम से कटिंग से लगा सकते हो या फिर इनके जो है छोटी-छोटी स्टेम कटिंग आप लगा सकते हो, छोटे-छोटे ब्रांच की कटिंग करके आप लगा सकते हो, उससे भी नए पौधे बन जाते हैं। लेकिन बेबीज आने में थोड़े से टाइम लगते हैं, लेकिन दिखने में बहुत ही खूबसूरत होते हैं और हार्डी भी होते हैं।
उसके बाद है दोस्तों ड्रेसिना के पौधे। ड्रेसिना के भी बहुत सारी वैरायटियाँ होते हैं। तो इनमें भी देखिए इस तरीके से जो छोटे छोटे बेबीज़ है वो साइड साइड से निकलते रहते हैं, ये देखिए। लेकिन इन बेबीज़ की निकलने में भी एक से डेढ़ साल लग जाते हैं। उसके बाद है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट की चार वैरायटियाँ मेरे पास है। यहाँ पर आप तीन वैरायटी देख सकते हो और एक वैरायटी ऐसे है जिनसे रनर्स निकलते हैं। तो दोस्तों सभी वैरायटी मेरे पास है और सभी में भी जो है साइड साइड से इस तरीके से पौधे बनते रहते हैं। नए नए पौधे आते रहते हैं, पूरे पॉट को कवर कर लेते हैं। बस उनको सेपरेट करके आप अलग अलग बहुत सारे पौधे तैयार कर पाओगे। तो स्पाइडर प्लांट भी बहुत अच्छा ऑप्शन है, वो आप खरीद कर ला सकते हो। उसके बाद है दोस्तों सिंगोनियम, यहाँ पर देख सकते हो सिंगोनियम के भी चार से पाँच वैरायटियाँ मेरे पास है और सभी वैरायटियों में इस तरीके से देखिए पूरे पॉट को कवर कर लेते हैं। ये देखिए एक से दो साल में ही एक पौधे से बहुत सारे पौधे बन जाते हैं। तो कोई भी वैरायटी अगर आपको पसंद आए तो आप ले सकते हो और बहुत हार्डी होते हैं, बहुत जल्दी से मरते नहीं हैं, ख़राब नहीं होते हैं और इनको आप पानी पर भी आराम से इनके कटिंग लगा सकते हो, पानी पर भी बहुत अच्छे से चल जाते हैं। उसके बाद है दोस्तों अगेव। अगेव की इस वैरायटी को देखिए कितनी खूबसूरत है, बहुत ही ज़्यादा हार्डी पौधा है, बिल्कुल भी देखभाल की ज़रूरत नहीं होते हैं। और इसके नीचे देखिए, ये देखिए कितने सारे बेबीज़ आए हुए हैं। ये आप देख सकते हो पाँच से छः बेबीज़ निकल के आए हैं। इनको सेपरेट करूँगी तो मेरे पास बहुत सारे पौधे बन जाएँगे। तो अगेव के भी बहुत सारी वैरायटियाँ होते हैं, आप देख सकते हो नर्सरी से, नर्सरी में बहुत सारी वैरायटी आपको दिख जाएँगे। इस पौधे को भी ला सकते हो, बहुत ही ज़्यादा हार्डी होते हैं। इनको लगाने के बाद अगर आप एक दो महीने के लिए कहीं चले भी जाते हो तब भी इन पौधों को ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ते हैं, बहुत आराम से चल जाते हैं। पानी की रिक्वायरमेंट बहुत ही कम होते हैं। उसके बाद ये है ऑक्सैलिस, ये देखिए इस पर खूबसूरत फ्लावर भी आते हैं। ये पौधा भी आप ले सकते हो दोस्तों, एक टाइम के बाद ये भी बहुत घने बन जाते हैं। नीचे इनके बल्ब होते हैं, बल्ब बढ़ते रहते हैं, उसी के साथ ही ये पौधे भी बढ़ते रहते हैं। और इसकी पत्तियाँ देख सकते हो कितनी खूबसूरत है। तो इस पौधे को भी आप खरीद सकते हो। उसके बाद है पेंडनस।
उसके बाद है
पेंडनस के पौधे भी आप देख सकते हो। इन पर देखिए एक पौधे से कितने सारे साइड साइड से बेबीज निकलते हैं। ये देखिए दिखने में कुछ स्पाइडर प्लांट की तरह ही है, लेकिन ये स्पाइडर प्लांट नहीं है, इसका नाम है पेंडनस। और ये आप देख सकते हो ये जो बेबीज आते हैं दोस्तों बारिशों के दिनों में अगर इनको सेपरेट करते हो तो बहुत अच्छे से सर्वाइव कर जाते हैं, बहुत सारे पौधे बन जाते हैं। उसके बाद ये है रिबन ग्रास, ये भी दोस्तों एक पौधे से बहुत सारे पौधे बन जाते हैं। हैंगिंग बास्केट के अंदर लगाने के लिए बेस्ट प्लांट है।
और इस तरीके से देखिए किस तरीके से पौधे बनते जाते हैं साइड साइड से।
उसके बाद है फर्न। फर्न की भी चार पांच वैरायटियाँ है मेरे पास, सभी में इस तरीके से बढ़ते जाते हैं साइड साइड से पौधे। बस उनको जो है आपको पॉट से निकाल कर फिर आप सेपरेट कर सकते हो। ये देखिए हर एक पौधे इस तरीके से बन जाते हैं। अगर आप दो तीन ब्रांच देख कर लाते हो तो एक ही साल में आप देखिएगा पूरे पॉट कवर कर लेते हैं। उसके बाद है दोस्तों एरिका पाम।
एरिका पाम की कुछ वैरायटियों में भी इस तरीके से साइड से नए नए पौधे बनते रहते हैं, तो उनको सेपरेट करके आप नए पौधे बना सकते हो बहुत ही आसानी से।
उसके
उसके बाद है दोस्तों पीस लिली। पीस लिली की भी साइड से बहुत सारे बेबीज निकलते रहते हैं। जब भी हम नर्सरी में जाते हैं तो हमें एक पौधे ही मिलते हैं, लेकिन ये देखिए इनकी जो है साइड से इस तरीके से बहुत सारी बेबीज आते हैं। ये देखिए तो पीस लिली को आप ले सकते हो।
उसके बाद आप ले सकते हो कैलाथिया को, लेकिन अगर आप एक बिगनर हो तो मैं कहूँगी इस पौधे को आप स्किप कर लीजिए, क्योंकि कई बार इस पौधे को सर्वाइव करा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाते हैं, थोड़ा सा टफ रहते हैं, क्योंकि ये कुछ ऐसे नखरे वाले पौधे होते हैं कि कुछ भी होते हैं इनकी जो पत्तियां हैं वो सूख जाते हैं, पौधे ख़राब होने लगते हैं। तो अगर आप एक बिगनर हो तो आप स्किप कर सकते हो, लेकिन अगर आप पहले से ही गार्डनिंग का शौक़ है करते हो तो ये पौधा आप ले सकते हो।
इनकी भी साइड साइड से नए पौधे बनते जाते हैं। उसके बाद है रियो। रियो की दो वैरायटी मेरे पास है, ये एक वेरीगेटेड है और ये एक नॉर्मल है।
तो
इनको आप खरीद सकते हो, ये बहुत हार्डी होते हैं, जल्दी से ख़राब नहीं होते हैं। और दोस्तों इस पौधे को सेपरेट होने में बहुत ज़्यादा टाइम की ज़रूरत नहीं होते हैं, कुछ ही दिन में ये बहुत सारे पौधे बहुत जल्दी जल्दी बना लेते हैं। अभी मैं तीन पौधे बताऊंगी। ये है डॉलर प्लांट और ये है लिपर्ड लिली, उसके बाद ये है थाउजेंड ऑफ मदर। ये सारे पौधे आप ले सकते हो। कुछ ही दिन में आप देखोगे कि आपके पास बहुत सारे पौधे बन चुके हैं। थाउजेंड ऑफ मदर में देखिए इस तरीके से पत्तों पर बहुत सारे पौधे, छोटे-छोटे पौधे बन जाते हैं, ये देखिए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में ये कुछ पौधे थे जिनको आप नर्सरी से बाय कर सकते हो। एक ही पौधे से एक साल या फिर दो साल में बहुत सारे पौधे आपको मिल जाएंगे।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही है। मिलते हैं और एक वीडियो पर और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।